इन लुगों को अपने शोशल मेडिया पर जरूर दिखा होगा। इन दोनों का कहना है कि ये मापेटा है लेकिन इन दोनों की हरकतें को जाधा ही अजीव है। इसलिए आए दिन इने कोई न कोई रोस्ट करता ही रहता है। शोशल मीडिया पर अपने टैलेंट से फेमस होना अच्छी बात है लेकिन शोशल मीडिया पर लोगों को पागल बनाना ये बिलकुल भी अच्छी बात नहीं है इन दोनोंने मा बीटी के इस पवित्री रिस्ते का काफी ज़ादा मजग बना कर रख दिया है तो आएए जान ल अमा की नाम से फेमस हो रही का नाम रच्छना है लोग इनकी एज को देखकर काफे ज़ादा है नहीं हगते हैं त दरसल रच्छना की शादी को ज्यादा ही जल्दी हो गई पर इनके हस्बैन उस 폭क काफी चांदा बड़े थे जिसके बाद इनके दो जुर्बा बच्चे हुए जिनका नाम परी और रुड्र है इनके बच्चों की उम्र अभी 14 साल है रचना फिलाल 35 एर्स की है लेकिन इन्होंने खुद को ऐसे मैंटेन रखा है कि इनकी उम्र जादा नहीं लगती है और इसलिए वो दिखने में 3 एजर में 3 पूरा कर रही डीऊ बाद लेकिन इनके एजीव और इसी वज़न सिसे काफी जादा भी इन्हें रोश् कोई गलती नहीं है कुछ जानती है कि सीचल मेडिया पर कभी अच्छे वीडियो नहीं होते हैं वह समस्क्स अजीब और अतरंगी वीडियो की और इन्हों ने भी और गरीब वीडियो मरना स्टार्ट कर दिया कि काफी ज़ादा वाइरल हो रही शोशल मीडिया पर वीडियो बनाना गलत बात नहीं है लेकिन शोशल मीडिया पर ऐसा कुछ मत करो जिससे आपका मजाग बन जाए फिलाल लोग इनके अजीब वीडियो को देखकर यही बोल रहे हैं कि ऐसे वीडियो से मा बीटी की पबित्री रिस्ति का मजाग बनता है अपने घर में ये कुछ भी कर सकते हैं लेकिन पब्लिकली अगर वो किसी चीज को डाल रहे हैं तो उन्हें थोड़ा सोश समझ कर अपलोड करने की जरूरत है तो आपका इस पर क्या कहना है हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शिय में ऐसी ही प्यारी सी अंटोल्ड इस्टोरी के साथ तब तक के लिए बाबाई एंडिक क्यार